को स्ट्राइक करता हूँ यहाँ पे। ये ये बहुत ही अच्छा आवाज़ आ रहा है, आप सुन पा रहे कि नहीं पा रहे, पर मेरे लैब में तो ये बहुत ही तगड़ा गूंज रहा है। So hello friends and welcome to my channel. So friends, मैं हूं शशि शुक्ला और आप देख रहे हैं A to Z practical. So friends, आज का जो experiment है वो फिजिक्स का experiment number 6 है और based on a resonance tube. So friends, इसका मैं फटाफट एम बता देता हूँ आपका। तो हमें इसमें करना क्या है, बेसिकली हमें इसमें फाइंड आउट करना है speed of sound in air at room temperature and second one आपको डिटरमाइन करना है unknown frequency of the tuning fork by using a resonance tube. So ये दो हमें फाइंड आउट करने हैं। चलो मैं experiment स्टार्ट करता हूँ फटाफट, लेकिन फ्रेंड्स आप मेरे लिए सपोर्ट जरूर कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस पर फिजिक्स chemistry से रिलेटेड और बायोलॉजी के लगभग सारे experiment प्रेजेंट है, इलेवंथ और ट्वेल्थ के सारे। आप जाइए उसको चेकआउट कीजिए, अगर आपको अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ में जरूर शेयर कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि आपका एक सब्सक्रिप्शन मेरे लिए काफ़ी मायने रखता है। सो चलो मैं आपके लिए experiment क्या करता हूँ, स्टार्ट करता हूँ। सो फ्रेंड्स, ये है resonance tube, ठीक है, और इसी की हेल्प से हम क्या करने वाले हैं, basically sound in air determine करने वाले हैं और दूसरा भी जो हमें फाइंड आउट करना है uh, वो frequency of the tuning fork by using this resonance tube. तो मतलब इस resonance tube की हेल्प से ही हम सारा का सारा सब कुछ फाइंड आउट करने। सो चलो मैं दिखा देता हूँ उसको फटाफट एडजस्ट कैसे करते हैं। आप ये सिलेंडर देख रहे होगे, इस सिलेंडर में मैंने वाटर फिल किया हुआ है, ठीक है, और इसी सिलेंडर में इसको डीप करना है। तो कैसे डीप करना है, चलो मैं फटाफट आपको बताता हूँ प्रोसीजर, और आपको ऐसे experiment अपने कॉलेजेस में भी क्या करने रहेंगे, स्टार्ट स्टार्ट करने रहेंगे। Resonance tube को और मैंने जो वाटर का लेवल है वो सब एडजस्ट कर दिया है। आपको फ्रेंड्स वाटर का लेवल एडजस्ट करते टाइम बस एक ही बात ध्यान में रखनी पड़ती है कि आपको किसको कितना फील करना होता है उसका आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आता है। तो मैं क्या बताता हूँ आपको शॉर्ट ट्रिक यूज़ करने का, ठीक है। और इसको ना पूरा नहीं भर देने का या फिर पूरा आधा खाली नहीं कर देने का। इस वाटर और इस लेवल के बीच में कितना गैप रखना चाहिए, तो ये लगभग मेरा है जो डिफरेंस है ना वो नाइन या टेन टेन सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप वाटर इतना कम भर दोगे इतना ज़्यादा भर दोगे तो कुछ मतलब नहीं है, ठीक है। आप उस चीज़ का ध्यान रखिए कि आप जो वाटर फील करोगे ना वो नौ से दस सेंटीमीटर से ज़्यादा या फिर कम मत भरिए, ठीक है। उसके बाद आपको दूसरी चीज़ क्या याद रखनी पड़ती है कि आप जो resonance tube जिस सब्सटेंस पे लगा रहे हो, ठीक है, तो ऐसा करो ना कि वो फ्रीली मूव हो सके। जैसे कि देख रहे हो मैं इसको ऊपर ले सकता हूँ, नीचे घुमा सकता हूँ, ऊपर घुमा सकता हूँ, नीचे घुमा सकता हूँ, ये इतना फिट नहीं है। तो ऐसे सिलेंड्रिकल मैं, मैंने इसको आ, मतलब रखा है जिसके हिसाब से मैं क्या कर सकता हूँ, इसको कभी भी ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर सकता हूँ, ठीक है। क्योंकि अगर ये फ्रीली मूव होगा तो मैं अगर ट्यूब को मुझे ऊपर लेना रहेगा नीचे लेना रहेगा तो फिर मुझे अच्छा लगेगा करने में, अदरवाइज़ ये मैं मूव नहीं कर पाऊँगा तो मुझे थोड़ा सा मज़ा नहीं आएगा, ठीक है। तो इसके लिए आप इसको ऐसा रखें कि जहाँ पे तो फ्रीली क्या हो सके, मूव हो सके। तो चलो मैं आपको पहली रीडिंग निकाल के दिखाता हूँ, ठीक है। पहली रीडिंग मतलब मेरे मैं, मैंने जो ट्यूनिंग फोर्क यूज़ किया है वो बेसिकली है हमारा चार सौ अस्सी। कितने का है ये हमारा चार सौ अस्सी का है।
480 इसकी frequency है। सो आपको क्या करना रहता है, इसको रबर पैड पर स्ट्राइक करना रहता है और इसके सामने लेके जाना पड़ता है। स्टूडेंट क्या गलतियां करते हैं कि इसको यहाँ रख देते हैं, यहाँ रख देते हैं, यहाँ रख देते हैं, ठीक है, यहाँ रख देते हैं, मतलब कहीं भी ऐसे करके रखते हैं, ऐसे करके रखते हैं। ऐसे आपको नहीं करना। देखो मैं बताता हूँ कैसे करना। देखो जैसे आप, आप इसको यहाँ पे बेसिक एक फिजिक्स का भी आप एक, एक आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि आपका जो 512 का ट्यूनिंग फोर्क होता है उसकी जो लेंथ आती है वो कितनी आती है, 14 से लेके 15 सेंटीमीटर या फिर 14, 15 या 16 के बीच में आता है। तो ये आपको फिजिक्स पता होना चाहिए क्योंकि आप फिर इस लेंथ को ना उस हिसाब से एडजस्ट करके और वहाँ पे फटाफट रीडिंग पास निकाल सकते हो, ठीक है। फटाफट रीडिंग मतलब आपको बहुत ही अच्छे अच्छे और जल्दी जल्दी आंसर मिलेंगे, क्योंकि फिजिक्स में यही प्रॉब्लम है कि किसी का आंसर ही नहीं आता है, ठीक है। क्योंकि देखो अब मैं ट्यूनिंग फोर्क जो यूज़ कर रहा हूँ 512 वाला तो मैं नहीं यूज़ कर रहा हूँ, फिलहाल मैं 480 यूज़ कर रहा हूँ। तो 512 वाले के आपको पता है उसका जो लेंथ आता है वो कितना आता है, 14 या 15 सेंटीमीटर आता है, ठीक है। तो मैंने उसको लगभग उतने पे ही एडजस्ट किया है और जो बाकियों की जो लेंथ आते हैं, ठीक है, वो लगभग 2 या 1.5 सेंटीमीटर आगे आते हैं, ठीक है। चलो ठीक है, मैं इस, इसको स्ट्राइक करता हूँ यहाँ पे। ये, ये बहुत ही अच्छा आवाज़ आ रहा है, आप सुन पा रहे कि नहीं पा रहे, पर मेरे लैब में तो ये बहुत ही तगड़ा गूंज रहा है, ठीक है। तो आपको बिल्कुल यहाँ रखना होता है और अग-, अगर आपकी आवाज़ नहीं आ रही तो आपको ना इसको ऊपर नीचे हल्का हल्का सेट कीजिए, जिसकी वजह से इसमें आवाज़ आना क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। एक काम करता हूँ, मैं थोड़ा सा और ऊपर करके इसको देख लेता हूँ कि मेरी और ऊपर कोई रीडिंग है क्या जो अच्छी मिल रही हो मुझे। फिलहाल ये तो और अच्छी रीडिंग मिल रही है, ठीक है, क्योंकि इसका आवाज़ उससे भी ज़्यादा तेज है, ठीक है। सो आपको देखो मेज़र क्या करना रहता है, आपको ये लिक्विड का लेवल दिख रहा है, आपको बिल्कुल स्केल को उसके ऊपर रखना रहता है और ऊपर वाला हिस्सा ये वाला यहाँ तक आपको क्या करना रहता है, मेज़र करना रहता है। तो फिलहाल जो मेरी इसकी जो रीडिंग आ रही है वो कितनी आ रही है, 17.2, 17.3 कितनी आ रही है ये, 17.3। तो मेज़र क्या कैसे करोगे, दिख रहा है ये आपको ये लिक्विड का लेवल दिख रहा है, यहाँ पे रखना होता है अंदर और इसके सरफेस तक तुम्हें, मतलब ये जो ऊपर वाला resonance tube दिख रहा है इसके सरफेस तक आपको क्या करना रहता है, मेज़र करना रहता है। फिलहाल इसको अंदर के साइड करके मेज़र करना रहता है। तो मेरी जो इसकी रीडिंग आ रही है वो कितनी आ रही है, 17.2, ठीक है। अब आपको लगभग दो रीडिंग निकालनी रहती है, L1 और L2, तो आप L1 और L2 दोनों निकाल सकते हैं। इसको थोड़ा सा मैं और अंदर के साइड एडजस्ट करूँगा और मैं थोड़ा सा ये, ये साउंड तो मैं पहचान ले रहा हूँ, लेकिन थोड़ा सा ऊपर नीचे करके देखता हूँ अच्छी साउंड और मिल रही है क्या मुझे, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे साउंड मिलना स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ की जो रीडिंग है वो लगभग है 17.3, कितनी है दूसरी वाली जो मेरी रीडिंग है वो कितनी है, 17.3, ठीक है। सो थ्रू आप लोगों ने देख लिया कि मैंने L1 और L2 निकाल लिया किसके लिए, 480 के लिए, ठीक है। एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि आपको ना जो पहली फ्रीक्वेंसीज होती है 512 जो कॉलेज में यूज़ करते हो 512 का, ठीक है, हर्ट्स का, तो उसके लिए जो लेंथ आती है ना वो 14 टू 15 सेंटीमीटर आती है, ठीक है। तो आपको ना ट्यूनिंग फोर्क को ना, सॉरी resonance tube को ना ऐसे कुछ एडजस्ट करना रहता है। मेरा बेसिकली कितना है, मैंने जो यूज़ किया है वो 480 का यूज़ किया है। तो मैंने ना इस रेजोनेटिंग ट्यूब को ना ऐसे सेट किया था कि ये 15 के ऊपर तक मैंने इसको सेट कर दिया था, ठीक है, क्योंकि मैं थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करूँगा तो मुझे वो आवाज़ मिल जाएगा और वो रीडिंग क्या हो जाएगी, मिल जाएगी। आप उसको रेंडमली कहीं भी मत रख दीजिए, लाइक बहुत ज़्यादा डीप कर दिया, बहुत ज़्यादा ऊपर रख दिया, ठीक है। डीप करना मतलब लगभग यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है, यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है वो बिल्कुल खुला हुआ होना चाहिए, ठीक है। आप देख रहे हो वाटर जहाँ पे है और यहाँ तक का जो डिस्टेंस है ये लगभग आप पहले 50 सेंटीमीटर रखिए, 14 या 15 सेंट-, 14 सेंटीमीटर रखिए। अगर आपको 512 का दिया जा रहा है तो आपको तुरंत साउंड मिलना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि फिजिक्स में पेशेंस ही, अगर आप पेशेंस रखोगे तभी आपकी रीडिंग्स आएगी, ठीक है। आप एल वन और एल टू थोड़ा बहुत एडजस्ट करके निकाल सकते हैं। और इसी में बहुत सारी ट्यूनिंग फोर का जो फ्रिक्वेंसी के हिसाब से मैंने, अ, लेंथ निकाला है, तो चलो मैं आपको फटाफट शो करता हूँ। एक और मैं आपको दिखा देता हूँ, ये मेरे पास दूसरा वाला है, अ, 426 वाला है। क्या है मेरे पास? 426 वाला। तो एक जो मेरी रीडिंग आती है ना, तो वो लगभग मान लो 17.3 आई है, ठीक है। तो जो दूसरी वाली आएगी ना वो लगभग उससे 1.5 या 2 सेंटीमीटर आगे ही होगी, क्योंकि अगर आपका frequency डिक्रीज हो रहा है तो लेंथ क्या हो जाएगा, इंक्रीज। पहले मैं 400 कितना 80 वाला यूज कर रहा था, और अभी मैं 426 वाला यूज कर रहा हूँ, 426 का frequency वाला ये ट्यूनिंग फोर क्या कर रहा हूँ यहाँ पे यूज कर रहा हूँ, ठीक है। सो थोड़ा सा मैं इसको ऊपर करता हूँ। वाह, मतलब आप ये बहुत ही मतलब मज़ा आ जाता है, ऐसा आवाज़ आना चाहिए आपको। और जैसे ही आवाज़ आएगा और आपको यही रीडिंग से कर, क्या करनी रहेगी, नोट करनी रहेगी। तो फिलहाल ये मेरा 19.5 कितनी है ये 19.5। एक बार और मैं बता रहा हूँ उसको मेजर कैसे करना है। ये लिक्विड का जो लोअर लेवल है यहाँ से और इस रेजोनेंस का जो ऊपर वाला ट्यूब का हिस्सा है यहाँ तक आपको पूरा मेजर करना होता है, ठीक है। यहाँ पे देख रहे होंगे कि लेंथ क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। जब मैं ट्यूनिंग फोर क्या कर रहा हूँ, डिक्रीज कर रहा हूँ। तो यही सिंपल सा फंडा होता है। एक अननोन होता है, तो चलो मैं अननोन का फटाफट आपको बताता हूँ एक ट्रिक, बहुत ही अच्छी ट्रिक है जिसके थ्रू आप अननोन का व्यू यू यू चुटकियों में फाइंड आउट कर सकते हो, क्योंकि अननोन आपको नहीं पता होता, ठीक है। मैं एक आपको ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे आप अननोन क्या कर सकते हैं, यू चुटकियों में फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। चलो मैं आपको दिखाता हूँ। आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि ये जो मेरा ट्यूनिंग फॉर्क है, देख रहे हैं, ये, ये इसकी जो लेंथ है ना ये कम है, इसकी लेंथ थोड़ी सी ज़्यादा है, इसकी लेंथ और ज़्यादा, तो लास्ट में आते जा रहे हो तो लेंथ क्या हो रहा है, ज़्यादा जा रहा है। मतलब ये बेसिकली आपका, अ, 480 का है, ये 426, ये फोर, अ, 341 और ये फ-, 256 का है। मतलब आप देख रहे हैं ट्यूनिंग फोर की जो frequency वो डिक्रीज हो रही है, तो लेंथ भी इंक्रीज हो रहा है। और मैंने जो आपको resonance tube में दिखाया था वहाँ पे भी क्या हो रहा था, हम लोग, हम लोग जो डिक्रीजिंग, अ, ले-, डिक्रीजिंग हर्ट्ज वाली frequency को यूज़ करें तो हमारा लेंथ भी क्या हो रहा था, बढ़ रहा था। सो अगर आप frequency डिक्रीज करते हो तो लेंथ आपका क्या होता है, इंक्रीज होता है, क्योंकि ये बिल्कुल इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। दूसरा मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि आपको अननोन फटाक से कैलकुलेट करना बताऊंगा। तो देखो ये अननोन होता है, कॉलेज में आपको ऐसे दिया जाता है, ठीक है। सो आप क्या करने का पता है, उसको ना एकदम लाइन्स रखने का, सारे आपको जो ट्यूनिंग फोर्क दिए जाते हैं। अब आप देखने का अननोन कहाँ पे आ सकता है, तो मेरे हिसाब से तो मेरा जो है अननोन यहीं आएगा, क्योंकि देखो आप इसको बीच में रखो, देख रहे हो ये रेगुलर अरेंजमेंट है क्या, देख रहे हो छोटा पड़ रहा है, इरेगुलर अरेंजमेंट है, तो इसको आप ना ऐसा रख दो यहाँ, मतलब ये इसके बाद आएगा। तो अगर आपकी इसकी जो रीडिंग है अगर वो 17.3 आ रही है तो इसकी कितनी आ रही है, अ, 19.5 आ रहा है, फाइव आ रहा है, मतलब दो दो का डिफरेंस हो रहा है। तो इसकी जो 17 आई है इसका मतलब जो पहले वाला है हो सकता है, पहले वाली आई है, हो सकता है वो तुम्हारा क्या हो 16 हो या।
फिफ्टीन पॉइंट फाइव हो, हिसाब से आपकी रीडिंग क्या आती आती है, ठीक है। मतलब आप, आप, आपको इतना पता चल गया कि मतलब इससे लगभग ये दो ज़्यादा ही होगा, दो कम ही होगा। जैसे अगर ये बीच में आ जाता, अगर ये बीच के लाइन में एडजस्ट हो जाता, बीच के लाइन में एडजस्ट हो जाता, तो आपको, आपको इसकी कितनी आई, इसकी आपको आई है कितनी आई है, 17.5 आई थी, तो लगभग इसकी आपको कितनी आ जाती, इसकी आपको कितनी आ जाती, 19 आ जाती, ठीक है, लगभग 19 आ जाता ना, क्योंकि ये बीच में आ रहा है, उसके बाद और बढ़ रहा है, उसके बाद और बढ़ रहा है, उसके बाद और लेंथ बढ़ रहा है, ठीक है। तो आप इसके थ्रू क्या कर सकते हैं, बहुत ही ईजीली अननोन फाइंड आउट कर सकते हैं। मतलब ये मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आप फटाफट अपने जो रेजोनेंसिंग ट्यूब है उसको उस पर सेट कर देंगे उस लेंथ पे, और इसको बार बार क्या करेंगे, स्ट्राइक करके जो भी आवाज़ नोट होगा जहाँ पे बहुत तेज़ तगड़ा साउंड प्रोड्यूस होगा, ठीक है, और उसको क्या कर सकते हो, नोट कर सकते हो। तो चलो मैं आपको अननोन का एक बार करके दिखा देता हूँ, ठीक है। देखा होगा मैंने इसको एडजस्ट किया था और ये शुरू में आ रहा था, ठीक है। आप जो वो लेंथ देख रहे थे मैं लाइन से लगाया था, तो ये शुरू में आ रहा था, और उसके बाद वाला कौन था, कौन सा था, 480 का था। तो अगर आपकी 480 के वैल्यू अगर 17.5 आई है तो इसके लगभग कितने आ सकते हैं, 16 आ सकती है, 16.5 आ सकती है, लगभग एक से बीच का डिफरेंस रहेगा रीडिंग का, ठीक है। तो मैं ऑटोमेटिकली क्या करूँगा, स्केल की हेल्प से इसको ना ऑलरेडी 16 पे एडजस्ट कर दूंगा, इसको ना ऑलरेडी 16 पे ना एडजस्ट कर दूंगा। ये सब ट्रिक होता है, क्या होता है इस सब में थोड़े से छोटे छोटे ट्रिक होते हैं जो आपको फिजिक्स में अप्लाई करने हैं, तब आपकी रीडिंग बहुत ही फास्ट आती है, ठीक है। तो मैंने 16 पे इसको एडजस्ट कर दिया है और मैं क्या करूँगा इसको आ, देख रहे हैं ये थोड़ा जनरेट होना स्टार्ट हो गया। मैं थोड़ा सा और इसको नीचे करके देख लेता हूँ कि और भी आ सकता है क्या। ये अननोन का मैं आपको दिखा देता हूँ। तो लगभग मैंने इसको निकाला और ये जो मेरी रीडिंग आ रही है यहाँ पे, ये आ रही है लगभग फिफ्टीन पॉइंट फाइव। कितनी रीडिंग आ रही है ये देख लेता हूँ मैं एक बार और अच्छे से। ये लगभग मुझे मिल रहा है फिफ्टीन पॉइंट फाइव। तो ये अननोन का कितना है मेरा 15.5 और उसके बाद वाले का मेरा कितना आया था 17.3, ठीक है। तो आप समझ रहे हैं 15.5, 16.16.5 और 17.3, मतलब दो के बीच का ही डिफरेंस होता है। और मैंने इसको लगा के भी आपको लाइन से दिखाया था कि इसका लेंथ क्या आएगा, कम आएगा, उसके बाद ज़्यादा आएगा, उसके बाद ज़्यादा आएगा, उसके बाद और ज़्यादा आएगा, ठीक है। फ्रेंड्स ये आपका experiment number six resonance tube. इसमें बेसिकली क्या करना है, to determine the speed of sound in air at room temperature and to find out the unknown frequency of the tuning fork by using resonance tube. आप ये स्ट्रक्चर देख पा रहे हैं, ठीक है, ये मेटल का होता है, ठीक है, और इस जार में हम लोग वाटर लेते हैं, ठीक है। मैंने वाटर के बारे में बताया कि वाटर आपको लगभग दस सेंटीमीटर ना गैप दीजिए, मतलब पूरा वाटर मत, मत भर दीजिए। क्या आपको एक फॉर्मूला दिख रहा है कि V is equals to four N L, इसमें ये फॉर्मूला यूज़ करते हैं, ठीक है। अब इस फॉर्मूले की हेल्प से हम ये दोनों को फाइंड आउट करते हैं। तो चलो मैं कुछ बता देता हूँ यहाँ पे आपका बेसिकली एम क्या है। यहाँ पे देखिए आपका एम क्या है कि आपका N L is equals to क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है। आपका क्या है, N L is equals to constant.
मतलब एन एन एल आपका क्या है, लेंथ है, और एन आपकी क्या है, frequency है। अब आप आप वहाँ पे देख रहे होंगे कि जब मैं frequency क्या कर रहा था, कम कर रहा था, जैसे कि मैंने पहला 480 का यूज़ किया, ठीक है, फिर 426 का यूज़ किया, तो यहाँ पे frequency क्या हो रही थी, डिक्रीज हो रही थी। जब frequency डिक्रीज हो रही थी तो आप देख रहे थे लेंथ जो है आपका क्या हो रहा था, इंक्रीज हो रहा था। मतलब यहाँ पे frequency डिक्रीज हो रही है, ठीक है। तो पहले वाले के लिए मुझे मिल रहा था 17.5 क्रॉस मिल रहा था, लेकिन वही दूसरे वाले के लिए मुझे कितना चले जा रहा था, 19.5 के क्रॉस चले जा रहा था। तो हमारा लेंथ क्या हो रहा था, बढ़ रहा था, लेकिन frequency हमारी क्या हो रही थी, डिक्रीज हो रही थी, ठीक है। ठीक है, आपको एक फॉर्मूला पता होगा कि v is equals to क्या होता है, एन लैम्डा होता है, ठीक है, ठीक है। अब ये स्टेशनरी फेज, ये स्टेशनरी वेव के लिए क्या होता है, फॉलो होता है, कैसे होता है, देखिए आपका ये पता है एक जार है, ठीक है, और आपका क्या बन रहा है यहाँ पे, एक स्टेशनरी वेव बन रहा है, ठीक है, ऐसा एक वेव बन रहा है, क्या बन रहा है, एक वेव बन रहा है। तो इस वेव में क्या हो रहा है, ऊपर वाले को बोलते हैं एंटी नोड्स और नीचे वाले को क्या बोलते हैं, नोड्स बोलते हैं। इसको एंटी नोड्स क्यों बोलते हैं, बिकॉज इसको ना ज़्यादा फ्रीडम चाहिए रहता है, ठीक है, इसको क्या चाहिए रहता है, ज़्यादा फ्रीडम चाहिए रहता है, इसलिए हम लोग इसको क्या बोलते हैं, एंटी नोड्स। और नीचे वाले को नोड्स क्यों बोलते हैं, बिकॉज इसको क्या क्या चाहिए रहता है, इस नोड्स को बहुत ही कम कम फ्रीडम चाहिए रहता है, क्या चाहिए रहता है, कम फ्रीडम चाहिए रहता है। दैट्स वाई यहाँ पे क्या बनता है हमारा नोड। अब चलते हैं इसके डिस्टेंस की बात कर लेते हैं, तो इसके इसके बीच का जो डिस्टेंस होता है उसको हम मेजर करते हैं लैम्डा बाई फोर से, और ये जो हमारा क्या है, एक लेंथ है, तो हमारा लेंथ इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, लैम्डा बाई फोर, तो लैम्डा इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, फोर एल, ठीक है फ्रेंड। अब इस लैम्डा इज इक्वल्स टू जो आपका फोर एल आया है, आप क्या कर सकते हो, इसकी वैल्यू को पुट कर सकते हो। Is equals to N lambda होता है, तो लैम्डा की वैल्यू आपको पता है फोर एल है, तो आपका क्या हो जाएगा, फोर एन एल। तो इससे ही आपको ये फॉर्मूला मिलता है, V is equals to four N L होता है, ठीक है। अब अब एक चीज़ मैं आपको यहीं पे एक्सप्लेन कर देता हूँ कि जब आप ये जब आप जार में जब फोर्क ट्यूनिंग फोर्क अप्लाई करते हो तो जो आपका ये बनता है, जब आपका वेव बनता है, ठीक है, वो वेव खाली इसी सरफेस पे नहीं बनता, ये थोड़ा सा ऊपर बनता है। आप देख रहे हो यहाँ पे, यहाँ तक थोड़ा सा ऊपर तक वेव बनता है, ठीक है, या ये तो आपका लेंथ होता है, लेकिन आपका वेव क्या होता है, ऊपर तक बनता है, ठीक है। तो इसको भी हम लोग मेजर करते हैं और इसको बोलते हैं इंड करेक्शन। इसको क्या बोलते हैं, इंड करेक्शन। और ये हमारा फॉर्मूला होता है E is equals to zero point three D, मतलब ये जीरो पॉइंट थ्री को डायमीटर से हम लोग क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो या जो आपका इंड करेक्शन होता है वो किसके किसके इक्वल होता है, जीरो पॉइंट थ्री डी के इक्वल होता है। तो आपका जो टोटल, इसमें जो आपका टोटल लेंथ, ये होता है टोटल लेंथ, तो आपको अगर टोटल लेंथ काउंट करना है, सॉरी आप, आप आपको अगर टोटल लेंथ काउंट करना है तो ये आपका क्या हो जाएगा, टोटल लेंथ क्या हो जाएगा आपका, L is equals to small L plus end correction, ठीक है, ये ये इसके इक्वल हो जाता है। अगर सोच रहे होंगे कि यहाँ पे इंड करेक्शन क्या है, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे जार होता है, इसके ऊपर भी वेव बनती है ना, तो इसी को हम लोग बोलते हैं इंड करेक्शन, जिसको हम लोग ई से दिखाते हैं। तो ई हमारा इक्वल होता है जीरो पॉइंट थ्री डी के, ठीक है। अगर हमें टोटल लेंथ निकालना है तो हमें ये वाला लेंथ प्लस आपको इंड करेक्शन को दोनों को क्या करना है, ऐड करना होता है, ठीक है। आप यहाँ पे देख रहे होंगे। और चलो ये कैसे करते हैं मैं आपको फटाफट एक्सप्लेन करता हूँ। तो फ्रेंड्स ये है वर्नियर कैलिपर, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है बेसिकली आप देख रहे होंगे कि जो पहली वाली लाइन जिसको टच करती है ना, अगर अगर आपको ये नहीं समझ रहा है तो आप मेरा एक वीडियो है इलेवंथ के प्लेलिस्ट में जाके देखिए, वर्नियर कैलिपर मैंने पूरा बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया, आप जाइए उसको चेकआउट कीजिए, आपको सब कुछ पता चल जाएगा।
ये वर्नियर स्केल है और ये तुम्हारा ये मेन स्केल है और ये वाला क्या है आपका तुम्हारा वर्नियर स्केल। इसको आप यहाँ वहाँ मतलब मूव करा सकते हैं। अगर किसी भी सब्सटेंस का डायमीटर मेजर करना है, इनर डायमीटर, तो हम ये वाला हिस्सा यूज़ करते हैं, ये वाला, ठीक है। कोई स्पेरिकल चीज़ यूज़ करते हो तो ये वाला, और और अगर किसी में कितना वॉल्यूम है उसको मेज़र करना है तो देख रहे हैं आप यहाँ से एक स्ट्रिप निकलेगी, ये ये यूज़ करते हैं। अब ये जो वर्नियर स्केल होता है इसमें ना ten ten scale ten ten reading होती है, एक दो तीन चार ऐसे देखोगे ना तो टेन तक रहेगी, और उसका जो लिस्ट काउंट होता है वो ज़ीरो पॉइंट वन का होता है। उसके बाद ये जो वर्नियर स्केल है ये मेन स्केल को जहाँ भी टच होगी ना वही तुम्हारी पहली रीडिंग रहेगी। जैसे मैं बता देता हूँ, देखिए ये आपका ये मेन स्केल गया है और इसके ऊपर आपका ये वर्नियर स्केल, तो वर्नियर स्केल का भी अपना नंबर है वन टू वन वन ऐसा ऐसा लिखा है, और मेन स्केल में भी बहुत सारे नंबर्स लिखे हैं, ठीक है। तो ये जो वर्नियर, ये जो ये जो वर्नियर स्केल है ये जहाँ पे पहले टच करेगी ना, जहाँ पे पहले टच करेगी वही आपका क्या रहेगा, मेन स्केल की रीडिंग रहेगी, ठीक है। वही आपका क्या रहेगा, मेन स्केल की रीडिंग रहेगी, ठीक है। मेरा वीडियो है, आप जाइए उसको चेकआउट कीजिए, आपको पता चल जाएगा ये स्केल कैसे देखते हैं, ठीक है। और ये हो गया आपका मेन स्केल। और वर्नियर स्केल की रीडिंग देखनी है तो कैसे देखनी है, देखिए ये मान लो आपका है मेन स्केल और ये आपका है वर्नियर स्केल, ठीक है। ये आपका क्या है, मेन स्केल है और ये आपका क्या है, वर्नियर स्केल। तो ऐसे बहुत सारे वर्नियर स्केल है, टेन डिजिट और मेन स्केल भी ऐसे बहुत सारे हैं, ठीक है। तो वर्नियर स्केल आपको कैसे देखना रहेगा कि मेन स्केल तो मैंने आपको बता दिया, जहाँ पे ये पहला टच करेगा वही आपकी क्या रहेगी, मेन स्केल की रीडिंग। जैसे कि मान लो ये वन पे टच किया तो आपका क्या हो जाएगा, मेन स्केल की रीडिंग वन। लेकिन वर्नियर स्केल की रीडिंग कैसे देखनी है, ये जहाँ पे कोइंसिडेंट होगा ना बिल्कुल वही, मतलब इसकी लाइन और इसकी लाइन बिल्कुल ऐसे कोइंसिडेंट करनी चाहिए, वही आपकी क्या हो जाएगी, मेन स्केल वर्नियर स्केल की रीडिंग। तो आप देख रहे हैं ये बिल्कुल एक दूसरे को कोइंसिडेंट कर रही है। देखो ये ये, ये नहीं करी क्योंकि देखो ये थोड़ा इधर है और ये थोड़ा क्या है इधर है, ये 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 दोनों बिल्कुल एक दूसरे को क्या करी, कोइंसिडेंट करी। तो आपकी जो मेन स्केल की रीडिंग कितनी आ जाएगी, one two three, sorry vernier scale की रीडिंग कितनी आ जाएगी, one two three four five, कितनी आ जाएगी, फाइव, ठीक है। और एक चीज़ और, जो वर्नियर स्केल का लिस्ट काउंट होता है, मैं आप, मैं आपको बता देता हूँ कि least count of the vernier scale वो होता है आपका ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। Smallest division of the main scale, main scale that is vernier caliper. तो ये मेन स्केल की जो रीडिंग होती है इसमें स्मॉलेस्ट डिवीजन एक होता है ना ज़ीरो पॉइंट वन, आप आप अपने स्केल पे भी देखते होंगे, ठीक है। और दूसरा है total number of division in vernier scale, तो ये बाहर वाले को वर्नियर स्केल बोलते हैं, तो यहाँ पे टेन डिवीजन होते हैं। लिस्ट काउंट कितना है मैंने आपको बताया ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन होता है, ठीक है, आपको याद रखना। तो चलो मैं आपको एक काउंट करके दिखाता हूँ कैसे इसको देखते हैं, ठीक है। क्या करना है, इसका इनर डायमीटर मेजर करना रहता है, ठीक है। आपके बुक में तीन बार दिया हुआ, मैं आपको एक बता देता हूँ कैसे कैलकुलेट करना है। अब देखिए, अब इनर डायमीटर मेजर करने के लिए ये यूज़ होता है, ठीक है। तो मैं इसको क्या करूँगा, यहाँ तक इसको लेके जाऊँगा, ठीक है। दोनों एजेस क्या हो यहाँ पे कनेक्ट हो चुके हैं, यही आपका क्या रहेगा, मेन स्केल की रीडिंग देखने रहेगी। देखिए ये जो ये जो यहाँ पे पहली रीडिंग है, ये जिसको भी टच करेगी वो आपकी क्या हो जाएगी, मेन स्केल की रीडिंग, दैट इज़ ये आपका थ्री है और ये थ्री पॉइंट थ्री है, ठीक है। और मेन स्केल की ये हो मेन स्केल की रीडिंग थ्री पॉइंट थ्री, और वर्नियर स्केल की रीडिंग कैसे देखोगे, ये जिस भी लाइन को टच कर देगी वो तुम्हारा क्या हो जाएगा, वर्नियर स्केल की रीडिंग।
आपको दिख रहा होगा ये जो पहली रीडिंग है ये वर्नियर स्केल की रीडिंग है, टच करिए मेन स्केल को ना 3.4 पे टच करिए, और मैंने अभी का देखा है यहाँ पे, तो आपका जो पहली रीडिंग आ जाएगी मेन स्केल की एमएसआर वो कितनी आ जाएगी 3.4। और वीएसडी के लिए आपको क्या करना रहेगा, ये जो यहाँ पे जो मतलब वर्नियर स्केल की रीडिंग है वो टच कर रही है, अब मेन स्केल को जहाँ भी टच करे बिल्कुल ना बिल्कुल ऐसे ही, ये मेन स्केल की रीडिंग है ना और ये वर्नियर स्केल की रीडिंग है, ये बिल्कुल इसको ना कोइंसिडेंट करनी चाहिए। तो मेरी जो दूसरी वाली रीडिंग है ना वो कोइंसिडेंट कर रही है मेन स्केल को, ठीक है, ये मेन स्केल है, ये वर्नियर स्केल है। तो मैं मैंने क्या लिख दिया यहाँ पे दो लिखा है, पहले से मैंने फील किया हुआ है। उसके बाद लिस्ट काउंट आपका कितना है, आपको पता है कि आपका जो लिस्ट काउंट है कितना है 0.01, तो बी इंटू सी करना है, देख रहे हो ये बी है तो टू इंटू ये कर दोगे तो आपको ये मिल जाएगा, सॉरी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, ठीक है। तो टू से इसको मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा 0.02। अब है डायमीटर, तो ए प्लस सी करना है, तो देखो ये आपका ए है और ये आपका क्या है सी है, ये दोनों को ऐड करोगे तो आपको मिल जाएगा three point three point four two, ठीक है। अब आपका करेक्टेड रीडिंग है तो ये आपको कैसे निकालना है, ठीक है, तो ये आपको कैसे निकालना है, तो आपको डी देखो डी डैश आपको पता है कितना है 3.42 और माइनस ई डैश क्या है माइनस ई डैश। हमारा जो वर्नियर स्केल है उसमें कोई एरर नहीं है, दैट इज़ ज़ीरो एरर है, ठीक है। तो ज़ीरो एरर है क्योंकि थोड़ा आगे पीछे रहता है ना तो उसमें एरर रहता है, ठीक है। मेरे में कोई एरर नहीं है तो मैं 3.42 में ना ज़ीरो को ऐड करूँगा तो मुझे क्या मिल जाएगा 3.42। अब अब आपको इंड करेक्शन चाहिए रहेगा तो आपको क्या करना है, E equal to zero point three D होता है, डी की वैल्यू आप कहाँ से ले सकते हैं, यहाँ से अगर आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे जैसे कि zero point three multiply by D की वैल्यू मेरी कितनी मिली है, ठीक है। आप, आप तीन बार करके मीन भी निकाल के मल्टीप्लाई कर सकते हैं, मैं एक के साथ में बता देता हूँ 3.42। आप ये दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिल जाएगा 1.038, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट अपने कैलकुलेशन के, ये ऑलरेडी मैंने किया हुआ है फ्रेंड्स, लेकिन मैं आपको बताऊंगा ये कैसे करते हैं अच्छे से। चलो मैं आपको ग्राफ और कैलकुलेशन फटाफट दिखा देता हूँ जिसको आपको आपकी आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। एक चीज़ और फ्रेंड्स, मैं आपको ग्राफ और कैलकुलेशन तो दिखा रहा हूँ, लेकिन इस वीडियो को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और लोगों के साथ में ज़रूर शेयर करें। तो ये तो मैं आपको बता देता हूँ कैसे है। तो पहले मैं आप मैंने ना बिल्कुल डिक्रीजिंग ऑर्डर में सारे रीडिंग लिए थे, मतलब पहले मैंने छोटे से स्टार्ट किया था, ठीक है। आप ये ट्यूनिंग फॉर्क देख पा रहे हैं, मेरे पास कुछ ऐसे ट्यूनिंग फॉर्क थे, ठीक है। तो पहले मैंने किससे स्टार्ट किया था जिसकी frequency बहुत ही कम थी 256, उससे मैंने स्टार्ट किया। बाद में उससे थोड़ा सा बढ़ा लिया, थोड़ा सा और बढ़ा लिया, बाद में क्या लिया 480 का लिया, ठीक है। बाद में अननोन भी लिया था, ठीक है। तो मैंने आपको किसका करके दिखाया था, 480 का करके दिखाया था। तो उसके लिए मुझे रीडिंग जो मिली थी वो कितनी मिली थी, 7.3 मिली थी और एक जगह 7.5 मिला था, कुछ ऐसे ही मिला था। करेक्शन हो सकता है, आप देख लेना इस, इसको एटलीस्ट दो बार मैंने किया था और तीसरी रीडिंग भी हमारी 7.23 ही आई थी। मीन मीन एल निकालना है तो आप मीन कैसे निकालोगे, आपको तीनों को ऐड करके 3 से डिवाइड करना होता है। 17.3 प्लस 17.5 प्लस 17.5 two, so we will get fifteen fifty two और डिवाइडेड बाय थ्री, तो आपको मिल जाएगा कितना, सेवनटीन पॉइंट थ्री, ठीक है। अब आपको करेक्शन निकालना है, एल, एल की वैल्यू निकालनी है, तो आपको क्या करना है, एल प्लस ई, ई आपको क्या मिला, आपको ई यहाँ पे मिला एंड करेक्शन, ठीक है, कितने मिले आपको वन पॉइंट ज़ीरो थ्री एट। तो देखो मैं कैसे करता हूँ इसको, ठीक है, तो आपको ये दोनों को ऐड करना है, तो seventeen point three plus, plus one point zero three eight, आपको पता है ना one point zero eight three E value कहाँ से आ रही है, देखिए यहाँ से आ रही है, ठीक है। अब ये करोगे तो आपको कितना मिल जाएगा, eighteen, eighteen, point three three eight, कितना मिल जाएगा आपको ये एटीन पॉइंट थ्री थ्री एट। अब आपको क्या चाहिए, वन बाई एल, मतलब जो आया है आपको उसको वन से डिवाइड करना है, ठीक है। तो one divided by eighteen point three three eight, तो आपको कितना मिल जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव फोर। और आपको एन एल चाहिए, मतलब एच जेड में और सेंटीमीटर्स में इसकी वैल्यू चाहिए, एन एल की वैल्यू। तो आपको एन पता है कितना है, फोर एटी, और एल, एल आपको कहाँ से मिल जाएगा, यहाँ से, ठीक है। आपको एन यहाँ से मिल जाएगा, एल यहाँ से मिलेगा। तो ये एन, एन, एन हमारा कितना है फोर एटी इंटू एल हमारा कितना है एटीन पॉइंट थ्री थ्री एट, तो मुझे कितना मिल जा रहा है एट एट ज़ीरो एट, कितना मिल जा रहा है एट एट ज़ीरो एट, ठीक है। उसके लिए मैंने आप, उस, उसके बाद फिर आपने देखा होगा मैंने फोर ट्वेंटी सिक्स के लिए किया था, मुझे वहाँ पे नाइनटीन पॉइंट फाइव मिली थी अक्रॉस वैल्यू, तो मेरा इसका मीन आ जाएगा नाइनटीन पॉइंट फाइव। फिर बाद में थ्री फोर वन के लिए मैंने बाद में किया था, तो उसको, उसके लिए मुझे मिला था ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव, तो हमारा मीन भी ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव के अक्रॉस आएगा। उसके बाद मैंने किया था टू फिफ्टी सिक्स के लिए, तो मेरी जो लेंथ आई थी वो थर्टी टू आई थी, और मीन भी हमारा लगभग तीनों को ऐड करोगे, थ्री से डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा थर्टी टू ही हो जाएगा, थर्टी टू पॉइंट सेवन लगभग। एल आपको पता है कैसे कैलकुलेट करना है, इस वाले छोटे वाले एल को उधर ई जो इन करेक्शन है उसमें से ऐड कर दोगे आपको ये वैल्यू आ जाएगी, वन बाई एन कर दोगे, एन एल कर दोगे, ठीक है। अब, अब फ्रेंड्स यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आप देख रहे हो, आप frequency देख रहे हो डिक्रीज होते जा रही है और लेंथ देख रहे हो इंक्रीज होते जा रहे हैं, frequency डिक्रीजेस लेंथ इंक्रीजेस, यही आपके आनी चाहिए। अगर ऐसा आता तभी सही, तो गलत। दूसरी जगह आप एन एल की वैल्यू देख रहे थे कांस्टेंट होती है, पढ़े थे ना अभी मैंने बताया था एन एल की वैल्यू, तो देखिए ये एन एल की वैल्यू क्या है कांस्टेंट है। आप बोल रहे हो सर थोड़ा बहुत बढ़ घट रहा है, लाइक यहाँ पे एट सिक्स एट सेवन है, तो प्लस और माइनस हंड्रेड का जो बढ़ना घटना होता है वो चलता है, आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, आपके मार्क्स नहीं कटेंगे। तीसरी, तीस, सो फ्रेंड तीसरी जगह हम लोगों ने अननोन फाइंड आउट किया था, ठीक है। अननोन मतलब जिसके ऊपर स्टिक हुआ था, जिसके ऊपर मतलब वो छिपा था, उसकी frequency कितनी थी, तो उसकी जो हमें वैल्यू आई थी वो कितनी आई थी फिफ्टीन पॉइंट फाइव, कितनी आई थी फिफ्टीन पॉइंट फाइव। तो आप इस फिफ्टीन पॉइंट फाइव को भी क्या कर सकते हो, अभी फाइंड आउट हम करेंगे कि कितना हो रहा है, ठीक है।
दूसरी बात, आपको यहाँ पे मीन मीन की वैल्यू पता, मीन कैसे निकालना है, एन एल आपको पता है, आपको सबको ऐड करके मैंने इसको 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 ऐड करके और कितनी वैल्यू है, चार वैल्यू ना, तो आपको चार से इसको डिवाइड करना होगा, तो आपको क्या हो जाएगा, ये मीन की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद उसके बाद हम लोग फ्रेंड्स ग्राफ ड्रॉ करेंगे एक, और ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो उसी से पता है हमें ना इसकी वैल्यू मिल जाएगी अननोन की। चलो मैं आपको ग्राफ ड्रॉ करके बताता हूँ, ठीक है। सो ग्राफ मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ था ऑलरेडी, ठीक है, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबे बन रहे हैं इसके लिए, लेकिन मैं आपको पूरा ग्राफ डिटेल में बताऊंगा, आपको ऐसे ही नहीं जाने दूंगा, आपको पूरी जो ग्राफ की डिटेलिंग है वो मैं क्या करूँगा, आपको एक्सप्लेन करूँगा। ये ग्राफ है, इस ग्राफ में देखो मैंने क्या प्लॉट किया है, मैंने लिया यहाँ पे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, और आपको ग्राफ किसके किसके अगेंस्ट प्लॉट करना है, तो मैंने एक्स एक्सिस की जगह पे वन बाई एल लिया है और वाई एक्सिस के जगह पे एन एच जेड लिया है, ठीक है। मतलब आपका जो ग्राफ है ये इसके है और एन यहाँ पे, वन बाई एन यहाँ पे और एल यहाँ पे। तो पहले देखो मैंने स्केल क्या लिया है, मैंने लिया है एक्स एक्सिस पे two centimetre is equals to zero point zero one centimetre inverse, और वाई एक्सिस में लिया है one centimetre is equals to fifty H Z, मतलब फिफ्टी हर्ट्स का लिया है, ठीक है। क्योंकि मुझे कितना तक चाहिए, मुझे फोर एटी तक तो चाहिए, और उसके ऊपर की भी मुझे फाइंड आउट करने की वो कितनी है, ठीक है। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, पहला स्टार्ट करता हूँ और देखता हूँ कि मुझे मतलब कैसे करना है। तो पहले आप देख रहे हो कि एन एल की वैल्यू, तो आपको क्या चाहिए, zero point zero two nine six, ठीक है। तो ये मेरा रहा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, ये मेरा रहा थ्री है ना, तो नाइन बिल्कुल यहाँ पे आएगा। तो ये यहाँ पे मैंने इसके लिए मुझे कितनी चाहिए, यहाँ के लिए चाहिए मुझे टू फिफ्टी सिक्स, तो मैंने यहाँ पे टू फिफ्टी सिक्स, ये टू फिफ्टी है और ये टू फिफ्टी सिक्स लगभग यहाँ पे आएगा, तो यहाँ पे मैंने इसको पॉइंट ड्रॉ कर दिया है। उसके बाद ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री नाइन के लिए मुझे थ्री फोर्टी वन चाहिए, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री नाइन के लिए मुझे कितना चाहिए, थ्री फिफ्टी वन चाहिए, थ्री फोर्टी वन चाहिए। तो ये तीन सौ है, ये तीन सौ, ये ये तीन सौ है, और थोड़ा सा ऊपर कितना हो जाएगा थ्री फोर्टी वन। तो ऐसे ऐसे करके मैंने सारे मतलब वन बाई एल और एन के अगेंस्ट क्या किया है, पूरे के पूरे मैंने प्लॉट यहाँ पे किए हुए हैं, ठीक है। अब आपको अननोन कैसे मिलेगा, तो चलो देखते हैं, मैं अननोन बताता हूँ आपको कैसे मिलेगा, ठीक है। आपको इसकी वैल्यू पता है, एल एक्स की वैल्यू कितना है, फिफ्टीन पॉइंट फाइव, तो वन बाई एल तो आप निकाल लोगे, कैसे निकालोगे one by L, fifteen point five, sorry one divided by fifteen point five, तो आपको कितना मिल जाएगा यहाँ पे zero point zero six four five. अब अब क्या करना है, आपको ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स फोर लेना है, ठीक ठीक है। तो ये हो गया यहाँ पे, ये हो गया आपका ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स, ठीक है, ये आपका ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स हो गया, और ये लगभग यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स फोर हो गया, ठीक है, ये यहाँ पे आएगा, ठीक है, ठीक है, ये यहाँ पे हो गया। अब मतलब यहाँ पे है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स, तो मैं इसको यहाँ से क्या करूँगा, इसको ड्रॉ करूँगा, ठीक है। और ये जहाँ पे मीट करेगा, देखो ये यहाँ पे मीट कर रहा है लगभग, ये यहाँ पे, यहाँ पे ये मिल रहा है। तो ये लगभग कितना हो जाएगा? 525 मतलब आपकी जो अननोन की वैल्यू कितनी आ रही है? 525 लेकिन हम लोगों ने जो यूज़ किया था वो 512 का है तो थोड़ा बहुत एरर फिजिक्स में चलता है, ठीक है? सो ये आपकी क्या आ गई? अननोन की वैल्यू ठीक है? तो अब हमें फ्रेंड्स क्या करना है? अब हमें ग्राफ के बाय स्लोप से निकालना है कि स्लोप से कितना आ रहा है। तो स्लोप का फॉर्मूला क्या होता है? Y two minus y one is to x two minus x one ठीक है? आप कोई भी दो पॉइंट को ले लेके, जैसे कि मैंने ये दो, दोनों पॉइंट को लेके ना मैंने ड्रॉ किए हुए मतलब ये दोनों पॉइंट को लेके मैंने स्लोप निकाले। देख सकते हैं, ये दोनों पॉइंट इसकी वैल्यू कितनी है? ज़ीरो पॉइंट फोर है और इसकी वैल्यू कितनी है? ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री अब देख लीजिए यहाँ पे तो एक्स टू का x two minus x one zero point zero four minus zero point zero three और इन दोनों का जो वाई वन है वो यहाँ यहाँ पे। ठीक है 250 के थोड़ा सा ऊपर है और इसका भी 350 के थोड़ा सा ऊपर है। तो यहाँ पे मैंने वाई वन लिया 341 और थ्री फोर टू फिफ्टी सिक्स ये दोनों को माइनस करके मैंने डिवाइड किया तो मुझे मिल गया एट फाइव डबल ज़ीरो तो यहाँ पे मेरी वैल्यू कितनी आ गई? एट फाइव डबल ज़ीरो अब आपको वी की वैल्यू निकाल सकते हो, जो कि आपको पूछा था v is to four into slope तो स्लोप की वैल्यू मेरी कितनी? एट फाइव डबल ज़ीरो तो यहाँ पे आपको रखना एट फाइव डबल ज़ीरो जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है तो आपको मिल जाएगा थर्टी फोर और इसके बाद में थ्री ज़ीरो रहेगा। तो थ्री ज़ीरो को मैंने किसमें कर दिया? टेन रेस टू थ्री में, क्योंकि मुझे सेंटीमीटर पर सेकेंड्स को हटा के मीटर इन मीटर सेकेंड में लिखना है, ठीक है? ये मेरी बाई कैलकुलेशन ठीक है? अब देखते हैं कि हमें ग्राफ से कितना मिला है तो हमें ग्राफ से आप देख रहे हैं, ये ग्राफ से हमें तीन फाइव ट्वेंटी फाइव मिला है, ठीक है? अब आगे का देख लेते हैं क्या है यहाँ पे कि आगे का आपको पूछा है स्पीड ऑफ द साउंड तो आपको पता है फॉर्मूला होता है फोर इंटू एन एल ठीक है? एन एल एन एल मतलब वही आपका मीन है एन एल मीन है आपका, जो मैंने बोला था कि चारों को ऐड करके आपको क्या करना रहेगा, चार से डिवाइड करना होगा। तो आपने इस चारों को ऐड करके चार से डिवाइड किया था तो आपको कितना मिला था? एट सेवन टू फाइव ठीक है? अब आपको इसी को मल्टीप्लाई करना था आपको इतना मिल जाएगा। तो ये बाई कैलकुलेशन है, ठीक है? कितना आ गया? Three four three four nine आ गया। कितना आ गया ये? थ्री फोर नाइन ये मीटर पर सेकेंड्स में हो गया। अब अननोन frequency आपको फाइंड आउट करनी है दैट इज़ एन डैश तो आप जो जो आपका मीन है mean N L mean N L क्या है आपका? आपको पता है मीन एन एल आपका ये है, देखिए eight seven two five divided by length corrected length corresponding to unknown frequency मतलब एल एक्स एल एक्स आपका कितना था? फिफ्टीन पॉइंट फाइव देखिए ये एल एक्स है आपका, ये क्या है आपका? एल एक्स जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो आपको मिल जाएगा कि देखता हूँ eighty seven twenty five divided by fifteen point five ये आ रहा है फाइव सिक्सटी टू कितना आ रहा है ये? फाइव सिक्सटी टू सॉरी यहाँ पे कितना आ जाएगा? फाइव सिक्सटी टू ठीक है? तो मेरा बाई अननोन बाई कैलकुलेशन से कितना आ रहा है? फाइव सिक्सटी टू अब यहाँ पे देखते हैं कि by calculation speed of sound in air at at room temperature by calculation तो मुझे बाई कैलकुलेशन कितना मिला है? थ्री फोर्टी नाइन देख रहे हो? और बाई ग्राफ से मुझे कितना मिला है?
सो बाई ग्राफ से मुझे जो स्लो वेलोसिटी मिली थी यहाँ पे कितनी मिली थी, थ्री फोर्टी, ठीक है। तो unknown frequency of fork by calculation से मुझे कितना मिला है, मुझे बाई कैलकुलेशन से मिला है तीन, थ्री सिक्सटी टू, सॉरी यहाँ पे आएगा फाइव सिक्सटी टू, इसको करेक्शन कर लेना फ्रेंड्स, ये कितना आया मेरा फाइव सिक्सटी टू। और बाई ग्राफ से, बाई ग्राफ से मुझे कितना मिला है, तो बाई ग्राफ से मुझे मिला है ये पच्चीस, पाँच सौ तीस, लगभग तीस है, सॉरी इसको करेक्ट, करेक्ट कर लेना, ये कितना है पाँच सौ तीस, ठीक है। तो ये लगभग कैलकुलेशन और ग्राफ के बीच में देखो, इसका मिला मुझे फाइव सिक्सटी टू और इसका मिला कितना मुझे फाइव थर्टी एच जेड मिला। तो ये आपका पूरा का पूरा practical है फ्रेंड्स, ठीक है। और आप ये ग्राफ देख लीजिए, यहाँ पे मैंने कैसे ड्रॉ किया है, आपको अननोन की वैल्यू कैसे मिलेगी, जैसे आप ये एल की वैल्यू मिल जाएगी आप इसको डिवाइड कर देंगे और लगभग आपको जहाँ पे ये प्लॉट हो रहा है जैसे 0.6, तो आप 0.6 पे इसको यहाँ पे प्लॉट कीजिए और बिल्कुल इसके एग्जैक्ट में आपको लाइन खींचनी है और वही आपकी किसकी वैल्यू रहेगी, अननोन की वैल्यू रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। स्लोप कैसे निकालना है वो तो मैंने बताया, आप कोई भी दो पॉइंट को ले सकते हो, Y two minus Y one is to X two minus X one कर सकते हो, ठीक है।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो मेरे अपने फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर करें, मुझे इस चैनल पे आप अपना सपोर्ट ज़रूर दें, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। और thank you for watching this video and please subscribe A to Z practical. Thank you.